हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। और अपना जो percentage का जो पार्ट वन था वो उम्मीद है आप सभी लोगों ने देखा होगा, और जिन्होंने नहीं देखा है तो वो पार्ट वन ही पहले देखेंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे, क्योंकि जो मेरे लेक्चर रहेंगे वो वो सीढ़ी के पायदान के जैसे हैं रहेंगे। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते चले जाएंगे और अपनी अपनी ऊंचाई को आप पाते चले जाएंगे। तो इस तरीके से ये डिज़ाइन किया गया है जिससे कि आपको कठिनाई का भी सामना ना करना पड़े और चीज़ें भी आपके साथ आ जाएं और आपको समझ भी अच्छे से आ जाए। तो ये प्रतिशत जो है जिसमें हम लोग पीछे 20 क्वेश्चन लगभग क्लियर कर चुके होंगे, और ये पिछले वाले लेक्चर में हमने ये भी बताया आपको कौन से एग्जाम्स के लिए आपको ये कवर करेगा लेक्चर, किस किस एग्जाम्स में आपको ये हेल्प करेगा, तो वो भी आप सब देख लीजिए, बिल्कुल अच्छे से पढ़िए, ठीक है जी। तो हम और जो ये लेक्चर है वो कुछ इस तरीके से है जिससे आपको बेसिक टू हाई है, साथ साथ में एक सीक्वेंस अपनाया गया है और इसी में थ्योरी ही चल रही है, इसी में ट्रिक भी चल रहे हैं और आप क्वेश्चन एमसीक्यूज टाइप में भी आप देख ही पा रहे होंगे, ठीक है जी। तो चलिए आज अपना लेक्चर अपना शुरू करते हैं और हम लोग पहुंच चुके हैं 20 क्वेश्चन पर। ये 20वां क्वेश्चन है, तो देखते हैं इसमें। देखिए कहा गया है कि दो संख्याएं जो हैं वो तीसरी संख्या से क्रमशः 25% और 65% अधिक है, उन दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा। इस टाइप का क्वेश्चन कल भी हम लोगों ने किया था। तो जब हमने जो आपको तरीका बताया था कि हम लोग ऐसा ही करेंगे जैसा कि सवाल कहेगा। तो दो संख्याएं हैं वो तीसरी संख्या से, तो मतलब टोटल कितनी संख्याएं, तीन हो गई। तो तीनों संख्याएं कुछ इस तरीके से फॉर्मेट बना लेंगे और दो संख्याएं जो हैं वो तीसरी संख्या से क्रमशः 25% और 65% ज़्यादा हैं, तीसरी से ज़्यादा हैं, तो तीसरी को हम लोग 100 मानेंगे। अब 100 क्यों मानेंगे ये कल वाले लेक्चर में बताया था। 25% ज़्यादा है, क्रमशः है, तो क्रम में पहले एक आएगा, फिर दो आएगा, फिर तीन आएगा। तो क्रमशः है तो 25% ज़्यादा है तो ये होगा 125, और ये 65% ज़्यादा है तो ये होगा 165। भाई 100 से प्रतिशत में बढ़ाना या घटाना अच्छा रहता है। जैसे कोई चीज़ 100 है, हमने कहा एक चीज़ जो है वो 20% कम है, इसका मतलब वो कितने परसेंट है, 80 और बटा 100, 100 से 100 चला गया, बचा क्या 80, इसीलिए 100 से 100 कट जाते हैं, इसलिए यहाँ पर 100 मान लेते हैं। अब क्या पूछा गया, दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा। दोनों यानी कि पहली और दूसरी वाली का अनुपात पूछ रहे हैं। 5 से काट दो, पाँच दूना दस, पचम पच्चीस, और पाँच तीन पंद्रह और पाँच तीन पंद्रह, पच्चीस अनुपात तैंतीस। राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला दो संख्याएँ क्रमशः तीसरी संख्या से तीस परसेंट और सैंतीस परसेंट कम है, वह प्रतिशत जिसके अनुसार दूसरी संख्या पहली की तुलना में, पहले की तुलना में कम है। तो चलिए वही टाइप का सवाल है, बस थोड़ा सा बढ़ाया गया है लेवल। तो बिल्कुल सीक्वेंस से सवाल दिए गए हैं, आप सीख जाएंगे पूरी मैथ। दो संख्याएं क्रमशः तीसरी संख्या से, तो पहले तो तीसरी संख्या मान लो सौ, और तीसरी संख्या से कम या ज़्यादा बोला है, तो दो संख्याएं जो है वो तीसरी संख्या से तीस प्रतिशत और सैंतीस परसेंट कम है। कम है तो ये होगी सौ में से तीस परसेंट कम है, मतलब ये सत्तर है, और ये होगी आपकी सैंतीस परसेंट कम है, यानी कि तीस परसेंट कम होता है सत्तर, और सात उसमें से और कम कर देंगे मतलब तिरसठ। अब क्या पूछा गया है, वह प्रतिशत यानी कि ऐसा प्रतिशत बताओ जिसके अनुसार जिसके अनुसार दूसरी संख्या जो है, ये वाली जो दूसरी संख्या है वो पहली की तुलना में, किसकी तुलना में, पहली की तुलना में कितना कम है। तो आप सबसे पहले हमने जब शुरू किया था पार्ट वन में, तो हमने आपको ये बता ही दिया था कि तुलना में तो कह दिया गया है पहले की तुलना में, जिसके साथ में का लगाओ से लगाओ या जिससे तुलना हो रही है वो बटे में आ जाएगा। अगर आपसे कम या ज़्यादा पूछेगा तो घटाएंगे, तो कम पूछ रहा है कितना कम है, तो हमने देखा भैया दूसरी संख्या वो पहले की तुलना में या पहली से कितनी कम है, सात, और किसकी तुलना में कम है, सत्तर की तुलना में, गुणे में सौ। काफ़ी बच्चों को ये समझ में नहीं आता है कि बटे में क्या रखें, उनको तो ये समझ में आता है जो आसानी से कट जाए उसको बटे में रखो। यहाँ पर मेरे दोस्त आसानी से कटने से कोई लेना देना नहीं है, जो, जो कॉन्सेप्ट है वही रहेगा, जो जिससे तुलना होगी वही रहेगा। मान लो यहाँ सत्तर सत्तर आसानी से कट रहा है, अगले बार में नहीं कटता, या तिरसठ से तुलना करा लेगा तो अभी नहीं कटेगा। तो अब आप यहाँ से जीरो से जीरो काट सकते हैं, सात से काट सात, ये आपका दस प्रतिशत राइट आंसर है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है। ठीक है, अगला सवाल, ये जिन्होंने पहला लेक्चर देखा होगा उनको काफ़ी हेल्प हो रही होगी। एक वृत्ताकार पार्क की त्रिज्या दस प्रतिशत वृद्धि हुई, उसके क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि क्या होगा? ये कल पर बेस्ड है। अब देखो, एक वृत्ताकार पार्क की त्रिज्या आप सभी लोग जानते हैं, वृत्त कुछ इस तरीके से होता है और वृत्त की त्रिज्या होती है, तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो पाई से कोई लेना देना नहीं होता, आर स्क्वायर मतलब यहाँ पर देखो दो है। कल हमने एक क्वेश्चन किया था वर्ग का, जिसमें भी हमने ये समझा था कि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, इसीलिए वर्ग का क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर। और <clears throat> कल हमने ये भी आपको एक समझाया था कि पूरे सवाल में एक बार प्रतिशत दिया जाए <coughs> और अगर वृद्धि हो रही है और दूसरी कमी पूछें तो आपको हमने एक फार्मूला बताया था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर देखो दस प्रतिशत की वृद्धि है, उसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी, ये प्रदत्त नहीं होगा, यहाँ पर वृद्धि है, टाइपिंग मिस्टेक है। तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि, यानी कि एक बार percentage दे के और वृद्धि दी गई हो और वृद्धि ही पूछ लें तो फिर वो सवा, वो ट्रिक नहीं लगेगी। कौन सी ट्रिक, जिसमें यक्स बटा सौ प्लस माइनस एक्स गुणा सौ था। ये, ये तो तब लगता है जब पूरे सवाल में एक बार percentage दिया जाए और percentage साथ में अगर कमी या वृद्धि करें, अगर कमी देंगे तो वृद्धि पूछेंगे और वृद्धि देंगे तो कमी पूछेंगे, ये तो उसमें लगेगा। इसलिए हमको इसमें यहाँ कोई लेना देना नहीं है इस सवाल में। अब ये सवाल किस पर बेस्ड है, अब इसमें आप ध्यान दें। देखो ऐसे सवाल आप, ऐसे सवालों को आप पहचानना सीखें, पहले तो आप पहचानना सीखें। देखो जब भी कभी कोई जैसे वर्ग हो रहा होगा उसमें जो आपको फार्मूला है वो दो बार लगाना पड़ेगा, भले ही कहा एक ही बार percentage दस, दस प्रतिशत की वृद्धि कितनी बार कही गई, एक बार कही गई, लेकिन हम इसका यूज दो बार करेंगे। क्यों दो बार करोगे, क्योंकि क्षेत्रफल में जो आर स्क्वायर है वो दो है, आर स्क्वायर. इसी प्रकार जब भी कहेगा कि जैसे मान लो वर्ग का, वर्ग की भुजा दस प्रतिशत बढ़ा दी तो इसका क्षेत्रफल कितने प्रतिशत बढ़ जाएगा, तो क्षेत्रफल होता है आर स्क्वायर. तो यहाँ पर दस दस परसेंट दो बार नहीं बोला, सिर्फ एक बार बोल दिया कि भुजा दस परसेंट बढ़ गई, क्षेत्रफल कितना, तो हमको दस को दो बार यूज करना पड़ेगा। और जब भी हमने बताया था पीछे percentage में कि जब दो बार कोई प्रतिशत चेंज, प्रतिशत दिया गया हो, दो बार प्रतिशत, और कमी और वृद्धि पूछे, तो फिर हमने आपको एक फार्मूला समझाया था, एक बारी फिर से उसको हम समझा देते हैं। बहुत ही अच्छा फार्मूला है और तेरह खाना में है। जैसे प्लस एक्स प्लस वाई और प्लस यक्स गुणा वाई बटा सौ, मतलब आप क्या समझें। और यहाँ पर आप ध्यान दें प्लस का एक्स है प्लस का वाई है, इसीलिए इन दोनों की गुणा यहाँ पर लिखी जाती है, बीच में लास्ट में दोनों की गुणा प्लस ही रहेगी और एक्स वाई अपॉन हंड्रेड कर दिया जाता है। जैसे यहाँ पर अगर होता माइनस का एक्स और माइनस का वाई, तो माइनस माइनस गुणा यहाँ पर प्लस आती, एक्स वाई अपॉन सौ। ये तब यूज करेंगे फार्मूला जब आप दो बार प्रतिशत वृद्धि दी गई हो। मान लेते हैं एक बार प्लस का एक्स दिया गया माइनस का वाई, अब यहाँ पर ध्यान दें दोनों की गुणा माइनस होगी, तो प्लस माइनस गुणा माइनस होती है और एक्स वाई अपॉन हंड्रेड। कल ये फार्मूला हमने आपको समझाया था बहुत ही अच्छे तरीके से। और एक बार मान लेते हैं माइनस का वाई पहले कमी दी गई और फिर वृद्धि दी गई, तो भी माइनस प्लस गुणा क्या होती है, माइनस एक्स वाई अपॉन सौ। ये चार ही तरीके से ये फार्मूला यूज होता है, इसके सिवा ये यूज नहीं होता है। अब ध्यान दें तो ये देखिए, अब आपसे क्या कहा गया, एक वृत्ताकार पार्क की त्रिज्या दस प्रतिशत बढ़ा दी गई है, तो उसके क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि हो गई, यानी कि क्षेत्रफल हमें दो बार यूज करना पड़ेगा, दस दस परसेंट की वृद्धि, यानी कि पहला वाला फार्मूला ये लग जाएगा, तो यानी कि प्लस का दस और प्लस का दस और प्लस गुणा प्लस दस ही होता है, प्लस गुणा प्लस क्या रहेगा, प्लस ही रहेगा, गुणा दस बटा सौ। तो दस और दस जुड़ जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा बीस प्लस एक दो जीरो एक दो जीरो एक एक कम एक, तो बीस और एक कितना हो जाएगा इक्कीस प्रतिशत। इक्कीस प्रतिशत की वृद्धि यहाँ पर हो जाएगा, तो राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। अब एक चीज़ और यहाँ पर हम आपको और समझाएंगे जो आपको बहुत ही हेल्प करेगी और बहुत ही आपको अच्छी लगेगी। क्या? तो देखो दस प्रतिशत की वृद्धि, तो आप दस प्रतिशत का भिन्न समझो क्या होता है। दस प्रतिशत का जो भिन्न होता है वो एक बटा दस होता है। नहीं आता जिनको कोई बात नहीं है, दस परसेंट है ना, परसेंट हटा के यहाँ सौ लगाएंगे, जीरो जीरो कट जाएगा। तो अब दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा दस। अब काफ़ी जो टीचर्स हैं, अलग-अलग टीचर्स, वो भिन्न को याद करा देते हैं। अगर आप भी याद कर पाएँ तो कर लें, तो काफ़ी हेल्प रहेगा। और हम तो अभी आपको बिल्कुल ऐसे ही पढ़ा रहे हैं कि जैसे बिल्कुल ज़्यादा बोझ ना आए, बस आप याद करते रहें, साथ साथ में चलते रहें, ज़्यादा याद करने को कुछ है नहीं, बस आप समझते रहें कॉन्सेप्ट को। ये एक फार्मूला यहाँ पर ये भी समझिए, दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा दस। अब देखो ये वृद्धि कह रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि दस में एक की वृद्धि हुई है, इसका मतलब कोई चीज़ दस थी वो एक की वृद्धि हो गई तो कितनी हो गई ग्यारह। अब ये दो बार यूज करना है, कैसे पता चला दो बार, क्योंकि क्षेत्रफल दो बार होता है, तो फिर दस से कितना होगा ग्यारह। अगर यही तीन बार यूज करना होता, जैसे घन होता, किसी का आयतन होता, तो फिर हम लोग इसको तीन बार लिखते हैं, लेकिन यहाँ दो ही बार, तो दस दस गुणा कितनी होती है सौ, और ग्यारह गुणा गुणा ग्यारह कितनी होती है एक सौ इक्कीस। तो अब पूछ रहे हैं क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि हुई, तो कोई चीज़ सौ थी एक सौ इक्कीस हो गई, तो कितने की वृद्धि हो गई इक्कीस की। कितने पर, हमेशा इस वाली वैल्यू पर होगा, सौ पर वृद्धि हो गई, गुणे में कितनी सौ, सौ से सौ कट गया, तो इक्कीस परसेंट यहाँ से भी आ गया। और ये फार्मूला कहीं कहीं पर काफ़ी बहुत ही अच्छा हेल्प करता है, और आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। आप ये चिंता मत करना कि आप सर इतना डिटेल में क्यों, लेकिन दोस्त जब आप रिजल्ट, जब आप पेपर दोगे तो आपको बहुत ही सुंदर तरीके से आप अपने सारे क्वेश्चन, यानी कि तीस में तीस आप अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे, बीस में बीस अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे, चालीस में चालीस अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे। एक दो क्वेश्चन अगर नहीं भी लगता है तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। चलिए अब देखते हैं, कहा गया है कि एक ठोस गोले का व्यास पच्चीस प्रतिशत बढ़ गया, उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल पर क्या होगा फर्क। तो देखो गोला तो बिल्कुल ठोस होता है, इसकी भी त्रिज्या होती है, इसकी त्रिज्या आर, इसका जो क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये क्षेत्रफल होता है। गोले का आयतन आप सभी लोग जानते होंगे चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, लेकिन हमसे आयतन की तो बात ही नहीं की गई है, किसकी बात की गई है, क्षेत्रफल की। तो अब देखिए एक ठोस गोले का व्यास पच्चीस परसेंट, अच्छा त्रिज्या को आर कहते हैं और त्रिज्या का जस्ट डबल टू are ये व्यास होता है।
अब आप चाहें तो व्यास में वृद्धि कर लो तब भी त्रिज्या में वृद्धि होगी, या सीधे त्रिज्या में वृद्धि कर लो तो भी त्रिज्या में वृद्धि होगी, ठीक है। चाहे व्यास में कहें चाहे त्रिज्या में वृद्धि कहें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। एक ठोस गोले का व्यास 25% बढ़ गया, इसके क्षेत्रफल में वृद्धि बताओ। मतलब percentage तो एक ही बार दी गई, लेकिन हमको यूज दो बार करना है क्योंकि क्षेत्रफल पूछा गया। जब भी क्षेत्रफल पूछा जाएगा तो percentage दो बार लेना पड़ेगा, या तो अलग-अलग दिया गया हो, जैसे एक 25% बढ़ गई, एक 10% बढ़ गई, वो तब दिया जाएगा जब दोनों की बीमाएं अलग-अलग होती हैं। जैसे ये आयत है, आयत की लंबाई अलग होगी, चौड़ाई अलग होगी, इसलिए इसको दो बार बोलना पड़ेगा। कैसे बोलना पड़ेगा दो बार? एक बार 10% की वृद्धि हो गई और चौड़ाई में 20% की वृद्धि हो गई, तो क्षेत्रफल में कितने की, इसलिए इसको दो बार बोलना पड़ा। अब जिनमें दो बार ज़रूरत है उसमें दो बार बोला जाएगा, और जिसमें एक बार भी ज़रूरत है वो एक बार बोला जाएगा। इतना क्यों हम समझा रहे हैं, क्योंकि आप बिल्कुल कॉन्सेप्ट समझ जाएं। एक ठोस गोले का व्यास 25% बढ़ गया, तो अब देखो इसको हम लोग भिन्न से लगा लेते हैं। 25% की वैल्यू होती है एक बटा चार। अब कहेंगे हमें तो आता नहीं, तो कोई बात नहीं, परसेंट हटा के यहाँ 100 लगा लेना, 25 से कम 25, 25 को 100। अब 4 में 1, अब देखो यहाँ बढ़ा दिया गया तो 4 में 1 वृद्धि हुई है, बढ़ गई है, तो 4 में 1 बढ़ी है तो कितना, 5 हो गई। अब दो बार यूज करेंगे, 4 में 1 बढ़ी तो कितना हो गया 5, तो 4 चक्कू कितना हो गया 16, और पचम कितना हो गया 25। पूछना क्षेत्रफल में वृद्धि, तो कोई चीज़ 16 से 25 हुई है तो कितने की वृद्धि हुई है बोलो, 9 की वृद्धि हो गई। तो भैया 4 और कितने पर हुई है, 16 पर हुई है, और गुणे में क्या लगा देंगे 100। हमेशा कहा था हमने इधर वाली वैल्यू में वृद्धि या कमी होगी। तो चार चक्कू सोलह और चार से काट दिया गया पच्चीस, और पच्चीस नेमा दो सौ पच्चीस बटा चार। अब भाग भी करना चाहो तो कर सकते हो। देखो सबके बटे में चार चार ऑप्शन दिया गया है, तो चार पंचे बीस बचे दो हो गए पच्चीस, चार छंग चौबीस और एक बचा, तो यानी कि छप्पन सही एक बटा चार परसेंट हमारा सही उत्तर है। तो छप्पन सही एक बटा चार परसेंट ये इसके साथ में दिया गया, ये तो बिल्कुल गलत है, यहाँ पर ये नहीं है, ठीक है, इसको हम मिटा देते हैं। छप्पन सही एक बटा चार प्रतिशत है, क्योंकि यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर प्रतिशत होना चाहिए, ठीक है, तो ये अपना सही उत्तर है। अगला सवाल, एक वृत्त की परिधि पचास परसेंट कम कर दिया जाए तो क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि हो गई? तो फिर वही बात, त्रिज्या तो एक ही रहेगी वृत्त की, तो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, मतलब दो बार यूज करना है। पचास परसेंट कम कर दी गई तो पचास परसेंट का वैल्यू होता है एक बटा दो। अच्छा एक चीज़ और, आप उसको तेरह खाना से भी लगा सकते हो, इसको भी और उसको पीछे वाले सवाल को भी। जैसे पचास परसेंट की कमी कर दी गई तो माइनस का पचास, माइनस का पचास और माइनस माइनस गुणा होगी प्लस पचास गुना पचास बटा सौ, माइनस पचास पचास कितना हो गया, माइनस का हो गया सौ प्लस, अब दो जीरो कट गए पचम पच्चीस। अब देखिए माइनस के सौ में से प्लस के पचास जाए तो माइनस के पचहत्तर प्रतिशत, यानी कि राइट आंसर है पचहत्तर परसेंट, जो इसमें कहीं पर है नहीं, तो इसलिए आप अलग से लिख लो, ये आपका आंसर है।
ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ये गलत है, ठीक है। अब उसको हम इस तरीके इसको हम कैसे लगाएंगे, उस तरीके से भी लगा के देख सकते हैं, जैसे भिन्न की तरीके से पचास परसेंट की वैल्यू हो गई एक बटा दो, तो मतलब कम दिया गया है, तो मतलब कोई चीज़ दो थी, दो में से एक कम हो गई तो कितनी बची एक, दो में से एक कम हो गई एक, तो चार चक्कू सोलह, एक एक कम एक, यानी कि कोई चीज़ चार थी वो एक रह गई, तो कितने की कमी आ गई, तीन की, कितने पर, चार पर, गुणे में क्या लगा देंगे सौ, चार से काट दो पच्चीस और पच्चीस दिया पचहत्तर, पचहत्तर परसेंट की कमी, जो कि ये ऑप्शन है नहीं कोई, तो इसलिए हमारा राइट आंसर पचहत्तर है, ठीक है। अगला सवाल, एक वर्ग की भुजा बीस प्रतिशत घट गई तब उसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो ये सवाल अब आपके लिए है एच डब्ल्यू, क्योंकि अब आप इतना तो पढ़ ही चुके होंगे कि इसका आंसर दे सकें। तो पच्चीस का राइट आंसर आप क्या कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे, कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि पच्चीस का सही उत्तर क्या है, ठीक है। आइए छब्बीस, छब्बीस पे चलते हैं। एक आयत, एक आयत की लंबाई दस प्रतिशत बढ़ाई गई और चौड़ाई पंद्रह परसेंट बढ़ाई गई, इस प्रकार इसका क्षेत्रफल प्रतिशत वृद्धि क्या होगा। तो ये सवाल हम लोग कल भी कर चुके थे, आज भी देख लेते हैं। एक आयत की लंबाई दस परसेंट बढ़ाई गई तो प्लस का दस, और चौड़ाई पंद्रह परसेंट बढ़ाई गई तो प्लस का पंद्रह, प्लस क्योंकि प्लस प्लस गुणा यहाँ प्लस होती है तो दस गुना पंद्रह बटा सौ, दो बार जब वृद्धि होगी तो ऐसे लेंगे। अब अलग अलग वृद्धि होगी तो अलग अलग कहा गया है, तो दस और पंद्रह कितना होगा पच्चीस, ये भी प्लस का, और तो जीरो जीरो कट जाएगा, और पंद्रह बटा दस होता है एक दशमलव पाँच, यानी कि पच्चीस में एक जोड़ देंगे तो छब्बीस दशमलव पाँच। तो यहाँ पर राइट आंसर यहाँ पर डी वाला बिल्कुल सही उत्तर है। सत्ताईस कहा गया है एक आयत, आयताकार खेत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई पाँच परसेंट घटा दी गई, इसके क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन हुआ। तो ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि वही टाइप का बिल्कुल सवाल दो तीन लगवा चुके हैं और आपके लिए भी यहाँ पर सवाल निकल के आप आ रहे हैं, बहुत ही अच्छी बात है। तो सत्ताईस का भी आप हमें आंसर क्या कमेंट बॉक्स में करेंगे, जिससे कि हमें भी आइडिया लगता रहेगा और आपको भी अभ्यास हो जाएगा कि हमने पढ़ा कि नहीं, कुछ समझ में आया कि नहीं। अब देखो ये सवाल कल के जैसा मुझे लग रहा है, ए की आय बी की आय से चौबीस परसेंट अधिक है। अब देखो एक बार परसेंट दिया गया अधिक है, और बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है। अब देखो अधिक दिया गया है और क्या कम पूछ रहे हैं, तो वही टाइप का हो गया सवाल जो पहले हमने ट्रिक बताई थी कल वाले लेक्चर में। ए की आय बी की आय से चौबीस परसेंट अधिक है तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है, एक बार परसेंटेज के साथ में अधिक दिया गया और कम पूछ रहे हैं। तब जब कभी भी ऐसा सवाल हो तो आपने कल हमने आपको एक ही ट्रिक बताई थी, यक्स प्लस सौ प्लस माइनस यक्स गुणा सौ, यानी कि दिया गया मान बटे में सौ प्लस माइनस एक्स गुणा सौ। दिया गया मान कितना है? चौबीस बटा, अब देखिए चौबीस परसेंट अधिक है। अब देखो जिसकी percentage तो जो पहली बार दी दिया गया है उसके साथ में अधिक है कि कम है, अधिक होगा तो सौ में जोड़ देंगे और अगर कम होगा तो सौ में घटा लेंगे। चौबीस परसेंट अधिक है इसलिए यहाँ पर होगा एक सौ चौबीस गुना सौ। ये हमारा उत्तर है। बस इसको हम लोग हल करेंगे और अपना उत्तर निकाल लेंगे। तो चार से काट देते हैं, चार छंग चौबीस और चार तिया बारह और चार एकम चार, यानी कि छः गुणा सौ छः सौ बटा इकतीस, छः सौ इकत छः सौ बटा इकतीस परसेंट। तो यहाँ पर राइट आंसर, अरे राइट आंसर यहाँ पर डी वाला सही उत्तर हो जाएगा, छः सौ बटा इकतीस परसेंट। ठीक है जी। चलिए उनतीस, यदि ए का वेतन बी के वेतन साठ परसेंट अधिक है तो भैया बताओ, ये तो वही क्वेश्चन होगा, तो बी का वेतन ए के परसेंट कितना कम है। तो ये भी आप हमें क्या एच डब्ल्यू है, इसका भी राइट आंसर आप उनतीस ऐसे क्वेश्चन नंबर लिख के क्वेश्चन उनतीस का जो आंसर है वो भी आप हमें कमेंट करिए, क्योंकि एक टाइप के सवाल जो हैं दो तीन भी लग, दो तीन ही हम लगवाएंगे और उससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, तो ये टोटल उनतीस सवाल थे। अभी हम लोग और सवाल करेंगे, अभी हम thank you नहीं करेंगे क्योंकि हम हमारे पास एक और स्लाइड है और उसको भी हम लोग लेते हैं। टोटल लगभग बीस सवाल हम लोगों को करना ही चाहिए, पंद्रह से बीस सवाल हम लोगों को करना चाहिए। तो एक स्लाइड आपके लिए और लगा लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्लाइड लग चुकी है और यह रहा आपका तीस नंबर क्वेश्चन। यदि एक घन की भुजा को दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो घन का आयतन कितना बढ़ जाएगा। तो एक बार percentage दिया गया है, बढ़ दिया गया है तो बढ़ा ही पूछें, और अगर घटा दिया जाए तो घटा ही पूछें। तो आप ट्रिक मत लगा देना वो एक परसेंट वाले, ठीक है, ये अलग सवाल है, तो ध्यान दें। यदि एक घन की प्रत्येक भुजा दस प्रतिशत बढ़ा दी जाए, मतलब दस प्रतिशत, दस प्रतिशत का मतलब है एक बटा दस, तो घन का आयतन क्या होगा। तो आप सभी लोग घन के बारे में तो जानते होंगे, तो घन कुछ इस तरीके का जो एक आकृति आप सभी लोग जानते होंगे। तो ये घन की आकृति कुछ इस तरीके से आपने देखी होगी। इसका क्या होता है, भुजा, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब बराबर होता है और घन का आयतन होता है ए क्यूब। अब आप इस फार्मूले में देख पा रहे होंगे कि ए का प्रयोग तीन बार किया गया है, ए क्यूब है, और आपसे पूछ क्या रहे हैं, आयतन ही पूछ रहे हैं, तो तीन बार प्रयोग हो रहा है, तो हम भी तीन बार प्रयोग करेंगे और बढ़ रहा है, तो कोई चीज़ दस से एक बढ़ रही है तो ग्यारह हो रही होगी भैया, और इसका हमने प्रयोग तीन बार करना है, क्यों भाई तीन बार किया? क्योंकि भाई आयतन पूछा गया है। तो दस दशामन दस दशामन कितना हो जाएगा? एक हज़ार हो जाएगा और ये हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं आपको लगभग लगभग तीस से चालीस पचास तक, तीस तक पहले आप वर्ग याद कर लीजिए और बीस तक अच्छे से पहाड़े और आप दस तक या पंद्रह तक अच्छे से घन याद कर लीजिए। ये बिल्कुल बेसिक बता दिया हमने, ठीक है। अब देखिए हमसे पूछा आयतन कितना बढ़ा, तो देखो कोई चीज़ एक हज़ार थी वो तेरह सौ इकतीस हो गई, मतलब एक हज़ार तीन सौ इकतीस हो गई, तो तीन सौ इकतीस की वृद्धि हुई ना, कितने की वृद्धि हो गई? तीन सौ इकतीस की। अब जो तीन सौ इकतीस की वृद्धि है वो एक हज़ार पर होगी और गुणे में लगा देंगे सौ, तो जीरो जीरो और जीरो जीरो, तीन सौ इकतीस बटा दस मतलब तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत। तो तैंतीस दशमलव एक परसेंट, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन तैंतीस दशमलव एक परसेंट का नहीं है। आप एक और ऑप्शन बना लीजिए और जिसमें आप लिख लीजिए तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत, ठीक है। तो ये हमारा सही उत्तर है। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि सर आप उस मेथड से लगा के दिखाओ, उस वाले मेथड से, कौन से वाले से? हाँ, तेरह खाना से। अब उससे भी लग जाएगा। जैसे देखो दस परसेंट की वृद्धि हो गई तो पहले हम लोग दो बार यूज कर लेंगे, फिर एक बार और यूज कर लेंगे तो तीन बार हो जाएगा। जैसे प्लस का दस, प्लस का दस और प्लस दस गुणा दस बटा सौ, ये तो दो बार के लिए है, दो बार यूज होता है, तो जीरो जीरो कट गया, यहाँ आ गया एक, दस और दस बीस और एक, इक्कीस परसेंट आ गया। अब ये दो बार हो गया, इसको एक बार और यूज कर लो दस के साथ में तो तीन बार हो जाएगा, प्लस इक्कीस गुना दस बटा सौ, तो इक्कीस और दस इकतीस प्लस जीरो जीरो कट गया, इक्कीस बटा दस का मतलब होता है दो दशमलव एक, तो इकतीस में दो जोड़ दिए तो तैंतीस दशमलव एक। तो देखिए दोनों के आंसर आपको सेम मिल जाएंगे, ये देखिए क्योंकि सेम प्रोसेस है। अब जिस तरीके से आपको आसान पड़े आप उस तरीके से कर लेना। अब आपके पास दोनों ही मेथड आ चुके हैं, दोनों तरीके से आपको समझा दिया जा चुका है। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस, एक गोले की त्रिज्या दुगनी कर दी जाए तो आयतन में प्रतिशत वृद्धि बताइए। तो बहुत ही आसान तरीके से समझो, पूरा गोले का फार्मूला वगैरह कुछ नहीं पढ़ेंगे, बस इसमें देखिए एक गोले की त्रिज्या दुगनी कर दी जाए, मान लो गोला की जो त्रिज्या रही होगी वो एक मान लेते हैं। जब हम लोग मानते हैं तो बहुत ही आसान चीज़ें माना करते हैं, जैसे कि सौ मान लिया या एक मान लिया, ऐसे करके। तो एक गोले की त्रिज्या दुगनी कर दी जाए, मतलब त्रिज्या एक थी उसको दो गुना कर दिया, मतलब दो कर दिया जाए, तो आयतन में प्रतिशत वृद्धि बताइए। तो पहले तो एक चीज़ समझ लो, तो ये जो गोला जो है इसका जो आयतन होता है वो पाई आर चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। क्या होता है गोले का आयतन? चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब चार बटे तीन पाई का तो सब में कोई मतलब नहीं है, आर क्यूब मतलब आप देख रहे होंगे तीन बार यूज करेंगे। अब यहाँ percentage तो दिया नहीं गया जो तीन बार यूज करेंगे, तो सबसे पहले आयतन निकालो। त्रिज्या अगर एक है तो इसका आयतन निकालोगे, क्यूब करोगे तो एक ही रहेगा, तो दो का क्यूब होता है आठ, तो आयतन यहाँ एक है, यहाँ है आठ। आपसे पूछा क्या गया, तो आयतन में वृद्धि का प्रतिशत बताइए। तो पहले एक था, अब आठ हो गया, तो कितने की वृद्धि हुई? सात की। और किस पर? हमेशा इस वाली, इधर वाली वैल्यू पर होगा, तो एक पर गुणे में क्या लगा देंगे? सौ। तो सात गुणा सौ, सात सौ परसेंट, यानी कि कितने की वृद्धि हो गई? सात सौ परसेंट। राइट आंसर है डी। इस सवाल को आप बिना लिखे बिना कुछ किए कर सकते हो। कैसे? अगर एक गोले की त्रिज्या दुगनी कर दी जाए तो उसका आयतन बताइए। त्रिज्या एक थी, दुगनी हो गई मतलब आठ हो गई, एक से कोई चीज़ आठ हो गई तो वो सात और गुणा सौ, सात सौ परसेंट। ठीक है, बहुत ही आसान तरीका है percentage निकालने का इस वाले सवाल के लिए। जैसे मान लेते हैं कोई गोले की त्रिज्या आपको दुगनी की जगह तिगुनी कर दे, तो आप त्रिज्या एक मान लेंगे, तिगुनी कर दी मतलब तीन कर दी, तो आयतन में वृद्धि पूछे तो एक का तो आयतन एक ही रहेगा और तीन का होगा तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस में से एक गया छब्बीस और गुणे में दो जीरो लगा लो छब्बीस सौ, जैसे इसमें किया गया एक और आठ, एक और आठ का अंतर सात और गुणे में दो सौ लगा लो तो सात सौ हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से। तो अगला सवाल बत्तीस। अब देखिए ये कुछ अलग टाइप के सवाल हैं, इनको भी समझ लेते हैं। राम अप, राम अपने वेतन का चालीस प्रतिशत भोजन पर और बीस प्रतिशत घर के किराए पर और दस प्रतिशत मनोरंजन पर और दस प्रतिशत यातायात पर खर्च करता है। यदि महीने के अंत में उसकी बचत पंद्रह सौ है तो उसका मासिक वेतन कितना होगा? तो इस टाइप के सवाल भी थोड़े कठिन भी होते हैं, बहुत आसान भी होते हैं। ये बिल्कुल आसान सवाल है। तो देखिए कैसे, देखो एक इसमें हम आपको तरीका भी बता सकते बताते चलते हैं कि आप सवाल को पहचानेंगे कैसे, कौन सा सवाल क्या फार्मूला लगाएंगे, क्या आप तरीका अपनाएंगे, क्या बेसिक होना चाहिए इसमें, क्या ट्रिक होना चाहिए, वो सारी बातें बहुत महत्वपूर्ण रहती हैं। राम अपने वेतन का ये सारी बातें लिखी हुई हैं, लेकिन इसमें आप देखिए एक सवाल आपसे रहता है, कोई भी जो चीज़, कोई भी जो चीज़ होती है वो सौ प्रतिशत होती है। कितने प्रतिशत? सौ। या कोई भी चीज़ होती है वो सौ होती है, मान के चलते हैं। अब उसमें से दस खर्च हो गई, बीस खर्च हो गई, चालीस खर्च हो गई, हम पूछे कितना शेष बची, तो कैसे निकालोगे? तो दस और बीस, तीस और चालीस, सत्तर खर्च हो गई, तो शेष बची कितनी? तीस। तो इस तरीके से शेष निकाला जाता है। ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और पूछा जाता है, टोटल खर्चा निकाल लिया और शेष अगर आपको लास्ट में सबसे चले आओ महीने के अंत में उसकी बचत पंद्रह सौ है, यानी कि पंद्रह सौ रुपये बचा पाए, तो मतलब कहीं ना कहीं कुछ कमा रहा होगा और कुछ खर्च कर दिया होगा, तभी तो कुछ ना बचा होगा। यानी कि अगर खर्च ही ना करता तो सब सभी ना बच जाता, तो कुछ कमाया होगा, कुछ जो है खर्च किया होगा, फिर कुछ बचत हुई होगी। तो बचत कैसे निकालोगे? टोटल कोई चीज़ होगी उसमें से आप ये खर्च वाली चीज़, व्यय वाली चीज़ हटा देंगे तो बचत आ जाएगी। और एक चीज़ और बेसिक बेसिक बातें हैं, थोड़ी समझ लीजिए। जो ये बराबर का जो साइन होता है, आप सभी लोग जानते हैं बराबर का साइन कहाँ लगता है। बराबर का साइन, बराबर का साइन जैसे दोनों चीज़ें बराबर होती, जैसे जो चीज़ इधर वही चीज़ इधर, मतलब मान लेते हैं दो व्यक्ति हैं, इसके पास आ, कोई आय रही होगी, इसके पास बीस प्रतिशत बची हुई है, लेकिन इसके पास भी कोई रही होगी, लेकिन इसके पास चालीस परसेंट चालीस बची हुई है। तो बीस बराबर चालीस, यानी कि बीच में बराबर लगा था, मतलब जो चीज़ इधर थी वही चीज़ इधर थी, बस ये इधर percentage में था और ये अंकों में, रुपए में या जैसे भी हो वैसे था। तो बीस प्रतिशत बराबर चालीस है। तो अगर आप सौ परसेंट निकालेंगे तो आप जिस तरीके से निकालो, यानी कि जो percentage है वही इधर है। तो इस तरीके से भी आप ध्यान से समझिए। अब हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। राम अपने वेतन का चालीस प्रतिशत भोजन पर, तो भोजन पर आप ध्यान दें, तो भोजन पर उसने क्या किया, चालीस प्रतिशत खर्च कर दिया, और घर के किराए पर, घर का किराया भी दिया, तो किराए पर उसका गया है बीस प्रतिशत, और दस प्रतिशत मनोरंजन पर गए हैं, और यातायात पर भी उसने खर्च किया है, यातायात दस प्रतिशत खर्च करता है। महीने के अंत में उसकी बचत पंद्रह सौ है। तो कह रहा बचा भी रहा है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं खर्चा कितना हुआ। तो चालीस और बीस साठ और दस सत्तर और दस अस्सी, यानी कि अस्सी प्रतिशत खर्च हो गया है। अस्सी प्रतिशत खर्च हो गया। आप सभी लोग जानते हैं आय जो होती है वो सौ प्रतिशत होती है। आय कितना परसेंट होती है? सौ। अब एक चीज़ बताओ, जब सौ में से अस्सी खर्च हो गए तो बचत कितनी हुई? तो बचत हुई बीस प्रतिशत की। और जबकि ये क्या कह रहा चिल्ला के, कह रहा महीने के अंत में पंद्रह सौ रुपये बचे। हम कह रहे हैं नहीं बीस प्रतिशत बचा है, तो चाहे बीस प्रतिशत कह लो या कह लो पंद्रह सौ, यानी कि बीस प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ। अब पूछ रहा है तो उसकी मासिक आय यानी कि उसका वेतन कितना है, तो आय कोई या वेतन कितना होता है, सौ प्रतिशत होता है। हमको सौ परसेंट की वैल्यू चाहिए और बीस की पता है। तो सबसे अच्छा तरीका है कि इसमें पाँच से गुणा कर दो और इसमें भी पाँच से, तो पंद्रह अपना पचहत्तर और दो जीरो और पचहत्तर सौ अपना सही उत्तर हो जाएगा, डी वाला आंसर है। तो कई बंदे एक इसको अलग तरीके से काट सकते हैं, क्योंकि जीरो से जीरो काटा और फिर दो से एक सौ पचास को काटा पचहत्तर और गुणा सौ, पचहत्तर गुणा सौ पचहत्तर सौ। आप जैसे चाहो वैसे कर लो, बस हमें सौ बनाना था तो हमने पाँच से गुणा कर दिया। और बस रूल ये है कि जितने से गुणा इधर उतने से गुणा इधर, जितने से भाग इधर उतने से भाग इधर, बराबर अगर बीच में लगाए तो ठीक है। तो चलिए अगला सवाल पढ़ते हैं।
अगला सवाल है, साधना अपने वेतन का तीस प्रतिशत भोजन पर, यानी कि भोजन पर उसने कितना खर्च किया, तीस प्रतिशत भोजन पर, और तीन प्रतिशत दान पर खर्च कर दिया। दान कितना किया, तीन प्रतिशत। वह इन उद्देश्यों पर तेईस सौ दस रुपये खर्च करती है। अब देखो यहाँ पर कहीं भी बचत नहीं लिखी है। अब आप ये मत करना तीस और तीन तैंतीस और सौ में से घटाकर इसके बराबर कर दो, यहाँ पर ये नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बचत तो कहा नहीं गया, बस ऊपर खर्चा बताया गया है और हमको नीचे खर्चा बताया गया, तो खर्चा खर्चा इस बार बराबर होगा। तो भोजन पर तीस प्रतिशत और दान पर तीन प्रतिशत, तो टोटल कितना खर्च हुआ, तैंतीस प्रतिशत, और जबकि रुपए में खर्च कितना है, तेईस सौ दस। तो बस ये दोनों वैल्यू हम बराबर करेंगे, तो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह एकम ग्यारह, ये वाला जीरो, और तीन से सत्ते इक्कीस। तो अब यहाँ पर एक प्रतिशत बराबर, जब यहाँ सब कट जाएगा तो एक परसेंट बचेगा ही, एक परसेंट बराबर सत्तर, तो सौ परसेंट बराबर सात हज़ार। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी सी हो जाएगा। अब देखिए एक परसेंट की वैल्यू सत्तर है तो आपको सौ परसेंट निकालने की क्या जरूरत हुई, क्यों? क्योंकि तो उसने पूछा था तो उसका मासिक वेतन बताओ, वेतन कह लो या आय कह लो। तो हालांकि यहाँ पर अलग-अलग वेतन और आय अलग-अलग हो सकता है, ये यहाँ से मतलब नहीं है, बस हम ये कह रहे हैं। तो उसका मासिक वेतन कितना था, वेतन या आय यहाँ पर कितनी होगी, सौ परसेंट होगी। तो एक परसेंट की वैल्यू सत्तर, सौ परसेंट की वैल्यू सात हज़ार, सौ परसेंट। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल है आपसे, एक आदमी अपनी आय का चौबीस परसेंट मकान के किराए पर, तो चौबीस परसेंट तो उसने मकान का किराया दे दिया तथा बासठ प्रतिशत अपने परिवार पर व्यय कर दिया, तो चौबीस खर्च हो गए और बासठ खर्च हो गए, तो यहाँ पर चार और दो छः और छः दो आठ, यानी कि छियासी प्रतिशत जो है वो खर्च हो गया कह लो या व्यय हो गया। ठीक है, तथा शेष आय की बचत करता है, शेष बचाता है, तो हम सभी लोग जानते हैं आय कितना, सौ परसेंट। अब सौ में से छियासी खर्च हो गया तो बचत कितनी रही होगी, तो बचत आप सभी लोग जानते हैं चौदह परसेंट रही होगी। और यहाँ पर ये कह रहा है उसकी बचत तिरसठ सौ है, तो वो तिरसठ सौ कह रहा है, तो हम दोनों को बराबर कर देंगे, हमें क्या है, तो सात दूनी चौदह और सात नीम तिरसठ और दो से नब्बे को काट देंगे तो पैंतालीस और एक जीरो बचा, तो एक परसेंट बराबर आपका आ गया चार सौ पचास, तो सौ परसेंट बराबर कितना आ जाएगा, दो जीरो और बढ़ा दो, पैंतालीस हज़ार। राइट आंसर डी। ठीक है, जो कहा जाएगा उसी के बराबर हम लोग वैसा ही कर देंगे बस। अगला सवाल, यदि एक व्यक्ति अपने धन का पचास परसेंट भाग अपने पुत्र को और तीस प्रतिशत भाग अपनी पुत्री को दे देता है तो पचास परसेंट पुत्र को दे दिया और तीस प्रतिशत पुत्री को दे दिया, ठीक है, पुत्री को दे दिया, और शेष का अस्सी परसेंट। अब देखिए पचास और तीस चला गया, पचास और तीस अस्सी, तो शेष कितना बचा? शेष बचा है बीस प्रतिशत। शेष शेष का अस्सी परसेंट भाग किसी ट्रस्ट को दे दिया जाता है, तो शेष का अस्सी परसेंट, शेष बचा है बीस, और बीस का अगर हम अस्सी परसेंट निकालने बैठ गए तो ये होगा एक दो एक दो आठ दो नहीं सोलह, यानी कि सोलह परसेंट क्या किया है, ट्रस्ट को दे दिया, ये गया ट्रस्ट, ट्रस्ट को दिया। अब यदि उस व्यक्ति के पास सोलह हजार रुपये बचे हों तो उसके प्रारंभ में क्या धन था, तो धन होगा सौ परसेंट, यानी कि आय कितनी होती है सौ परसेंट, या जो भी चीज़ शुरू में रही होगी वो सौ परसेंट, ठीक है। अब पूछ रहा है अब उसके पास सोलह हजार, तो हम भी तो समझ लें अब उसके पास कितना खर्च हुआ, तो अस्सी तो पहले ही खर्च कर चुका था और ट्रस्ट में सोलह परसेंट खर्च कर दिया था, तो अस्सी और सोलह छियानवे परसेंट खर्च हो गया, या यूँ उस कह लो उस अस्सी और उससे कोई लेना देना नहीं, यहाँ पर बीस बचा था, बीस में से सोलह खर्च हो गया, बचा कितना चार, यानी कि चार प्रतिशत की यहाँ पर बचत हुई है, जबकि इधर बचत हो गई है सोलह हजार की। तो चार परसेंट बराबर सोलह हजार के, तो चार चक्कू सोलह, तीन जीरो ये लग जाएंगे, और एक परसेंट के बराबर वैल्यू है चार हज़ार, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी चार लाख। तो यहाँ पर ये राइट आंसर है, चार के बाद में पाँच जीरो, तो चार के बाद में पाँच जीरो किसमें तीन और दो पाँच, तो राइट आंसर है सी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अब आपसे पूछा जा रहा है राम आ, राम का व्यय और बचत तीन अनुपात दो के अनुपात में है, उसकी आय में दस परसेंट की वृद्धि होती है और उसके व्यय भी दस परसेंट बढ़ जाता है, उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि है। तो ये नया टाइप का क्वेश्चन है, वो भी हम आपको समझाते हैं। तो इसमें क्या है, राम और व्यय, तो देखिए एक चीज़ और समझ लीजिए, यहाँ पर जैसे मान लेते किसी व्यक्ति की आय है तो उसका व्यय भी होगा, व्यय कह लीजिए या खर्च कह लीजिए, और उसकी बचत भी होगी। तो ये सब में क्या रिलेशन है, तो देखो आय जो होती है वो सौ परसेंट होती है, मतलब कोई भी व्यक्ति सौ परसेंट कमा रहा होगा, मैं मान लेते हैं सौ कमा रहा है, तो उसका अगर मान लेते हैं खर्चा पचहत्तर है तो उसकी बचत कितनी होगी पच्चीस। तो हम कहेंगे ये सब आपने कैसे निकाला, आप कहेंगे सर अगर सौ रुपये थे और खर्च पचहत्तर हुए तो सौ में से पचहत्तर गए चले गए, तो बचे कितने आपके पच्चीस, यही बचत है, जो बचे हैं वही बचत है। अब इसी पर ये सवाल बेस्ड है, जैसे ये कैसे सवाल बेस्ड है। अब देखिए यहाँ पर क्या समझाया गया आपको, कह रहे हैं राम, राम का जो है, राम का व्यय और बचत में अनुपात दिया गया, व्यय और बचत में अनुपात यानी कि तीन और दो दिया गया है। इसकी आय में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, ठीक है, उसका व्यय भी दस प्रतिशत बढ़ जाता है, उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अब देखिए, अब यहाँ पर कोई व्यक्ति जो है वो खर्च कर रहा है तीन रुपये और बचा रहा है दो रुपये, तो उसकी इनकम कितनी होगी, पाँच। तो हम कहेंगे ये सर पाँच कैसे लाए, पाँच कहाँ से लाए। अब देखिए खर्चा को और आपने जितने बचाए हैं सबको जोड़ लो तो आपकी इनकम आ जाएगी। भाई आपने अपनी इनकम कहाँ कहाँ खर्च करी, एक तो आपने खर्च में और एक वो बचाया, तो दो जगह आपकी इनकम गई, तो खर्च और बचत दोनों को ऐड कर लोगे तो फिर इनकम आ जाएगी। तो अब देखो यहाँ पर कहा गया है कि उसकी आय में दस परसेंट की वृद्धि करोगे तो पाँच में दस परसेंट की वृद्धि करोगे तो फिर दशमलव वैल्यू आ जाएगी। इसीलिए यहाँ पर आप ध्यान दें, हमेशा ही जीरो बढ़ा लेते हैं दो दो। अनुपात जब भी लगा हो तो आप जीरो बढ़ा सकते हो। जैसे तीन अनुपात कोई चीज़ दो है तो आप इसको तीन सौ अनुपात दो सौ कह सकते हो। हाँ, तीन सौ अनुपात बीस नहीं करोगे, जितने से गुणा करोगे उतने से इधर भी गुणा कर लोगे तो वो वैल्यू बराबर रहती है, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं तो क्या था यहाँ पर, वो मिट गया, फिर से जाने दो। तो एक बार फिर से समझ लो, यहाँ पर ये आय थी और ये व्यय था और ये आपकी बचत थी, ठीक है। अब यहाँ पर आय व्यय कितनी है तीन और बचत कितनी दो, तो आय कितनी बन रही थी पाँच। तो इसीलिए हमने आपको बताया, इसीलिए हमने आपको बताया कि आप ध्यान दें यहाँ पर, अब दो जीरो इसमें बढ़ा लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हर जगह बढ़ा हुआ है। और आय में दस प्रतिशत की वृद्धि, तो आय कितनी है पाँच सौ, और पाँच सौ में दस की वृद्धि तो एक सौ दस बटा सौ। अब देखिए ये सौ और ये दो जीरो कट जाएंगे, इसलिए ये दो जीरो बढ़ाए गए थे, ग्यारह पचे पचपन यानी कि पाँच सौ पचास। और तीन सौ में आपको बीस दस की वृद्धि करेंगे तो हो जाएगा तीन सौ तीस। दस की वृद्धि करके देख लेना भाई, तीन सौ में एक सौ दस बटा सौ, दो जीरो दो जीरो, देखो यहाँ भी कर ग्यारह तीन तैंतीस और एक जीरो। अब पूछ रहे हैं उसकी बचत में कितने की वृद्धि, पहले बचत थी दो सौ, अभी कितनी बचत है अभी तो पता नहीं, तो पहले निकालनी पड़ेगी हमको बचत। तो चलिए बचत निकालते हैं। तो जीरो में से जीरो गया तो जीरो, और पाँच में से तीन गया तो दो, और पाँच में से तीन गया तो दो। अब कोई चीज़ दो सौ थी और दो सौ बीस हो गई, तो पूछ क्या रहे हैं, सिर्फ बचत में वृद्धि पूछ रहे हैं। तो पहले दो सौ थी, अब दो सौ बीस हो गई, तो कितने की वृद्धि हो गई, बीस की। कितने पर, हमेशा इस वाली वैल्यू पर, पीछे वाली वैल्यू पर दो सौ पर, और गुणे में क्या लगा देंगे, सौ। तो दो जीरो दो जीरो ये कट जाएगा, दो से काट देंगे तो दस प्रतिशत ही आ जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान दें, ऑप्शन कोई भी दस परसेंट है नहीं, तो इसीलिए राइट आंसर यहाँ पर दस प्रतिशत का हो। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर सीखने को मिली कि अगर आपने अगर आपने आय में दस परसेंट की वृद्धि दिखाई और व्यय में दस परसेंट की वृद्धि दिखाई तो बचत में भी दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, हो रही है देखो कि नहीं हो रही है। इसीलिए ये सवाल जो है कुछ इस तरीके से बनता है कि आय में पंद्रह परसेंट की वृद्धि और व्यय में बारह परसेंट की वृद्धि, तो यहाँ पर कोई दूसरी वृद्धि आएगी, वो अलग आएगी, क्योंकि इन दोनों की वैल्यू अगर अलग होगी तभी ये अलग बन पाएगी। अब इसमें भी दस की वृद्धि थी तो इसमें भी दस की वृद्धि हुई और इसकी भी दस की वृद्धि लग गई, तो ये देखिए राइट आंसर है। तो इस तरीके से ही अगला सवाल है, वो देखिए आप, बहुत ही अच्छा सवाल। रतन व्यय और बचत का अनुपात दिया गया। अच्छा, ये आय और अनु व्यय का दे सकते हैं, आय और बचत का दे सकते हैं, वो कैसे भी करके आपको इन तीन के बारे में जानकारी दी जाएगी। और अगर तीन में से दो के बारे में आपके पास जानकारी है तो आप तीसरी की ऑटोमेटिक निकल आएगी। देखिए कैसे, रतन व्यय और बचत का अनुपात, तो व्यय और बचत का अनुपात आपको दिया गया कितना, पाँच अनुपात एक। व्यय और बचत यानी कि पाँच रुपये खर्च किए एक बचा है, तो कितना कमा रहे थे, छः, दो जीरो अभी से बढ़ा लो, बढ़ाने में फ़ायदा है। ठीक है, अब, अब आपसे कह रहे हैं कि यदि उसका वेतन पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया गया तो छः सौ में पच्चीस परसेंट की वृद्धि लगाओ, तो छः सौ में पच्चीस परसेंट की वृद्धि एक सौ पच्चीस बटा सौ, दो जीरो दो जीरो काट दिया, पच्चीस छः का डेढ़ सौ और छः कम छः यानी कि साढ़े सात सौ हो जाएगा। और बचत पंद्रह परसेंट बढ़ा दी, यानी कि पाँच सौ में अगर हम पंद्रह परसेंट की वृद्धि लगाएंगे तो एक सौ पंद्रह बटा सौ, दो जीरो दो जीरो काट दिया, पाँच गुणे सौ पाँच सौ, पंद्रह गुणा पचहत्तर यानी कि पाँच सौ पचहत्तर। अब कह रहे उसके व्यय में वृद्धि बताओ, तो व्यय में कितनी वृद्धि हुई, पहले ओ बचत में पंद्रह परसेंट की वृद्धि करनी है, हमने गलती कर दी यहाँ पर। बचत में आपको वृद्धि करनी थी पंद्रह परसेंट की, तो पंद्रह परसेंट की बचत में वृद्धि करनी है तो बचत है सौ, सौ में से पंद्रह परसेंट की वृद्धि करोगे तो हो जाएगा एक सौ पंद्रह। तो ये बहुत ही आसान था, क्योंकि सौ में से कोई चीज़ वृद्धि करोगे तो सौ से सौ तो ऐसे ही कट जाएगा, पंद्रह परसेंट की वृद्धि तो एक सौ पंद्रह बटा सौ और ये सौ से सौ ऐसे ही कट गए। तो अब ध्यान दें, तो पूछ रहे हैं व्यय में बताओ वृद्धि कितनी हो गई। तो पहले तो व्यय पाँच सौ थी, अब कितना व्यय है, तो ये साढ़े सात सौ है। तो पहले तो साढ़े सात सौ रुपये कमाते हैं और बचाते हैं एक सौ पंद्रह, तो खर्च कितना कर रहा है, तो आपस में घटा के निकाल दो। ये तो बात समझ ही रहे होंगे ना, इतनी भी नहीं समझ पा रहे होंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। मतलब सात सौ पचास रुपये खर्च कर रहे हैं और बचे हमारे पास एक सौ पंद्रह, तो कितने खर्च हुए होंगे वो घटा के निकाल लो। दस में से पाँच गए तो पाँच, और यहाँ बचा चार, चार में से एक गया तो तीन, और यहाँ बचे होंगे सात, सात में से एक गया छः, यानी कि छः सौ पैंतीस। सही से घटा है ना? हाँ, छः से छः सौ पैंतीस। यानी कि पहले तो पूछा है व्यय में वृद्धि, तो पहले पाँच सौ रुपये की व्यय थी, अब है छः सौ पैंतीस। कितने की वृद्धि हुई? एक सौ पैंतीस की। कितने पर? हमेशा ही पीछे वाली वैल्यू पर, यानी कि पाँच सौ पर गुणा सौ या प्रारंभिक वैल्यू पर। दो जीरो दो जीरो कट गया, पाँच से काट दो, पाँच दूनी दस और बचे तीन, हो गए पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि सत्ताईस प्रतिशत हमारा सही उत्तर है। तो इसीलिए राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाए। ठीक है, अगला सवाल। अब देखिए अगला सवाल टाइप चेंज हो गया है और ये दो तीन सवाल होंगे, बहुत ही अच्छे सवाल हैं और बहुत ही आसानी से लग जाएंगे और बहुत ही कंसेप्टिव सवाल हैं। ठीक है, चलिए समझिए पूरी स्थिति को। मेन यहाँ पर मुद्दा ये भी है कि सवाल की पहचान कैसे करें, कैसे पहचानें कि कौन सा सवाल किस कॉन्सेप्ट पर आ रहा है। तो ये तो आप तभी कर पाएंगे जब आप मैथ के साथ अपना जो दिलचस्पी है वो दिखाएंगे, मैथ के साथ अपना लगाव दिखाएंगे, तभी तो आपको पता चल पाएगा। जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं, कार चला रहे हैं और कार एक अनजान जगह जाएंगे तो हम उन रास्ताओं को कब पहचान पाते हैं? जब एक बार जाते हैं तो थोड़ी ना पहचान पाते हैं, जब एक दो तीन बार निकलते हैं तो फिर हमें आ जाता है आइडिया कि यहाँ से यहाँ जाना है तो इस वाले रास्ता से चलना पड़ेगा। तो किस सवाल में कौन सा फार्मूला लगाना है, इसका जवाब ऐसा नहीं दिया जा सकता है कि सर कैसे पहचानते हो कि इस सवाल में कौन सा फार्मूला लगेगा। ये तो वही बता सकता है ना जो राह से बहुत बार गुजरा हो, जो बहुत बार गुजर चुका है वो बताएगा ना। तो आप भी गुजरिएगा तो फिर आपको भी आइडिया हो जाएगा। नहीं गुजरे हैं, पहली बार जा रहे हैं तो बस ध्यान लगा के आप सुनते रहिए और पढ़ते रहिए, फिर से सुनिए फिर से पढ़िए। जब दोबारा से आओगे इसी चीज़ पर तो फिर आपके दिमाग में एकदम क्लिक हो जाएगा, अरे ये तो वो वाला सवाल है। तो चीनी के मूल्य में दस प्रतिशत की कमी होने के कारण एक व्यक्ति सात दो सौ सत्तर रुपये में एक किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है, तो प्रति किलोग्राम चीनी का आरंभिक मूल्य क्या है? तो इसमें आपके चार सवाल बनते हैं, लेकिन चारों नहीं पूछते हैं, वो दो सवाल पूछता है। एक तो आरंभिक मूल्य, तीन सवाल ज़्यादातर पूछ सकता है। जैसे इसमें सवाल क्या है वो आप पहले समझो, क्या आपको क्वेश्चन बोलेगा। क्वेश्चन यही रहेगा, इसके चार आंसर निकलते हैं और चार में से आपसे कौन सा पूछ रहा है वो आप क्वेश्चन पढ़ के डिसाइड कर लीजिए। आपसे आरंभिक मूल्य पूछा गया, जैसे सबसे पहले तो होती है वर्तमान वर्तमान खपत। अगर आपको वर्तमान खपत पता है तो वर्तमान मूल्य निकल आएगा। क्या निकल आएगा? वर्तमान मूल्य निकल आएगा। फिर आपसे पूछता है प्रारंभिक, आरंभिक या पहले, ये सब एक ही बातें होंगी। आरंभिक खपत, ये खपत लिखा हुआ है, आरंभिक खपत। अगर आपको आरंभिक खपत पता है तो आपको आरंभिक कह लो या प्रारंभिक कह लो या पहले का कह लो, वो आपको मूल्य भी पता चल जाएगा, मूल्य। तो अब आप देखिए आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया आरंभिक मूल्य बताइए। तो आपसे कौन सा वाला क्वेश्चन है? आरंभिक मूल्य, मतलब फोर्थ नंबर का आपसे क्वेश्चन पूछा गया आरंभिक मूल्य। और आरंभिक मूल्य तभी आपसे निकाल सकते हो जब आपको आरंभिक खपत पता होगी, ठीक है। ये दोनों कनेक्टेड हैं इससे और ये दोनों इससे कनेक्टेड हैं। अगर आपसे पूछे वर्तमान मूल्य बताइए तो आपको वर्तमान खपत निकालनी पड़ेगी, ठीक है, वर्तमान खपत। और कहानी शुरू होगी वर्तमान खपत से, ठीक है। तो आप समझिए ये सवाल कैसे लगेगा। चीनी के मूल्य में सवाल को पहचान लीजिए। चीनी के मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि कमी होगी, चाहे तो कमी दे सकते हैं, वृद्धि दे सकते हैं, वो कहीं पर कुछ भी एडजस्ट कर सकते हैं, वो कोई नहीं। एक आपको मूल्य दिया जाएगा, एक बार percentage दिया जाएगा, एक मूल्य दिया जाएगा और कोई चीज़ कम या बढ़ी हो रही होगी, जैसे एक किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकते हैं। अब इसका एक थोड़ा सा बेसिक और समझिए, पीछे भी हमने आपको लेक्चर में समझाया था कि अगर मान लेते हैं कि कोई वस्तु है वो सौ रुपये किलो है, ये सेब का एग्जाम्पल लेके मैंने समझाया था, मान लेते हैं सौ रुपये किलो सेब है, ठीक है। अब अगर सौ रुपये किलो सेब है तो अगर वही सेब आपको पाँच रुपये में मिलने लगे तो आप क्या करेंगे? आप खपत बढ़ा देंगे, यानी कि खाना बढ़ा देंगे, यानी कि जहाँ पर एक सेब ले रहे होंगे या एक किलो ले रहे होंगे तो आप एक बोरा लेंगे सेब। तो इस तरीके से, यानी कि अगर मूल्य में कमी होगी, मूल्य में क्या होगी, मूल्य में कमी होगी तो क्या खपत बढ़ जाएगी। अगर मान लेते हैं मूल्य में वृद्धि होगी तो खपत डाउन हो जाएगी। यही सेब अगर वो कहता कि पाँच सौ रुपये किलो है तो हो सकता है आप एक भी ना लेते या सूंघ लेते और घर चले जाते। <laughs> ठीक है, तो अगर ऐसा भी हो रहा होगा, भाई ऐसा तो कहीं नहीं हो रहा होगा। तो ध्यान दें, इस तरीके से आप ध्यान दें कि अगर आपके रेट बढ़े हैं तो खपत कम होगी और अगर रेट कम हुए हैं तो खपत ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर देखिए क्या कहा गया, चीनी के मूल्य में दस प्रतिशत की कमी आई, तो अगर चीनी के मूल्य में कमी आई तो खपत बढ़ी होगी। और कितनी खपत बढ़ी है ये देखो, कह रहा है एक किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है उतने रुपए में, उतने रुपए में। अच्छा, एक कंसेप्ट और भी है, तो जैसे मान लेते हैं आप बाजार गए, आपके पास सौ रुपये हैं, कितने रुपए हैं? सौ, और प्याज है बीस रुपया किलो, कितना? बीस रुपये किलो प्याज है, ठीक है, बीस रुपये किलो प्याज। अब मान लेते हैं प्याज में हो गई महंगाई, रुपए तो आपके पास सौ हैं, आप आपको घर से कहा गया था कि जाओ बीस रुपये में प्याज मिलेगा लेके आओ, तो आप कहोगे हाँ जी अभी लेके आते हैं, पाँच किलो मिल जाएगा, पाँच किलो। लेकिन जब आप मार्केट गए तो वो चिल्ला रहा था प्याज तो हो गया पच्चीस, पच्चीस रुपये किलो। अब आप क्या करेंगे? अब आप क्या करेंगे? अब आप सोचेंगे घर में फ़ोन करें या ना करें, तो आप फ़ोन करेंगे तो भी कहा जाएगा तो प्याज तो लेना ही भाई, सब्जी में तो डालना ही है, तो पच्चीस का मिल रहा तो भी लेके आओ, तो अब मिलेगा चार किलो। अब देखिए रुपए वही सौ थे, लेकिन वो क्या हुआ कि मूल्य में वृद्धि होने की वजह से हमने जो प्याज है वो एक किलोग्राम कम खरीदा, कम खरीदा, रुपए वही है, वो कम क्यों खरीदा? क्योंकि रेट में क्या हो गया, वृद्धि हो गई, वृद्धि मूल्य में होगी तो चीज़ें आप कम खरीद पाएंगे। इसका उल्टा भी समझ लो, क्योंकि पहला सवाल है, समझना जरूरी है, क्योंकि अड़तीस उनतालीस चालीस तीनों सवाल हो सकता है यही हों। अब समझिए, अब मान लेते हैं कि आपके पास सौ रुपये हैं, कितना रुपया है? सौ। दूसरा एग्जाम्पल, सौ रुपये हैं और कोई चीज़ है, आपसे कहा गया प्याज ले आओ, प्याज तो था दस रुपये किलो, तो आपसे कहा गया होगा तो प्याज लेके आओ, दस किलो प्याज लेके आओ, तो हम कहेगा ठीक है। लेकिन जब आप बाज़ार पहुँचे, जब आप क्या पहुँचे बाज़ार, तो आपने देखा प्याज तो पाँच ही में है, पाँच रुपये किलो प्याज चिल्ला रहा है, तो कितने में प्याज चिल्ला रहा है? पाँच रुपये किलो। अब आपके पास दो ऑप्शन है, यहाँ पर आप होशियारी करोगे, आप प्याज दस ही किलो लोगे और बाकी के रुपए अपने जेब में डालोगे, कई बारी तो ऐसा होता है। लेकिन अगर आप जो है ईमानदार हैं तो आप घर में फ़ोन करेंगे या कुछ भी करेंगे, तो आप मान लो फ़ोन नहीं हो पाता है तो आप कहोगे ऐसा करो, ये सौ रुपये हैं, सौ के आप प्याज दो, हमें मतलब नहीं है कम की कम हो गया ज़्यादा हो गया, तो आपको प्याज मिलेगा कितना? बीस किलो। कितना प्याज मिलेगा? बीस किलो। रुपए वही हैं, यानी कि मूल्य में कमी होने से आपने चीज़ें ज़्यादा खरीद पाई, कितनी ज़्यादा? दस किलोग्राम। ऐसा ही वो इस सवाल में कह रहा है कि चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी होने के कारण एक व्यक्ति दो सौ सत्तर रुपये में, सर दो सौ सत्तर रुपये हैं उसके पास, कह रहा है एक किलोग्राम चीनी अधिक खरीद पाई, तो प्रति किलोग्राम चीनी का आरंभिक मूल्य बताइए। आरंभिक मूल्य पूछा गया है। तो देखिए इस सवाल को हम लोग कैसे लगाएंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से लगाएंगे, बस आप थोड़ा सा ध्यान से समझना है, ठीक है। देखिए कैसे, इस सवाल में आप ध्यान दीजिए। सबसे पहले जो आपको प्रतिशत दिया गया है वो आप प्रतिशत लिख लेंगे और यह बराबर लगा लेंगे, और बराबर में क्या लिखेंगे, जितनी चीज़ आपको कम या ज़्यादा मिली है, जैसे एक किलोग्राम चीनी अधिक मिली है तो यहाँ पर लिखो एक किलोग्राम चीनी अधिक अधिक मिली हुई है, अधिक लगी है तो प्लस का साइन लगा दो या अधिक लिख दो, जो भी आप करना चाहो कर लो। अब देखो ये दस प्रतिशत की वजह से, दस प्रतिशत की वजह से आपको क्या हुआ, यानी कि मूल्य में कमी आई दस परसेंट की, और इसकी वजह से आपने क्या ये ज़्यादा ले पाया, चीनी ज़्यादा ले पाया दस प्रतिशत की वजह से। अब ध्यान देना, यहाँ पर जो भी percentage दिया गया है और हमें इसको सौ बनाना रहता है, कितना, सौ। तो दस परसेंट को सौ बनाओगे तभी जब आप इसमें दस से गुणा कर लोगे, या एक परसेंट बना लो फिर उसमें सौ से गुणा कर लो, या जो भी करना चाहें आपके मन में जैसा जो भी आ रहा हो इसको सौ बनाओ। तो दस को सौ बनाओगे तो इसमें दस से गुणा होगी तो ये हो जाएगा सौ परसेंट, और अगर दस से गुणा इधर की है तो दस से इधर भी करोगे तो ये हो जाएगा दस किलो। और ये जो वैल्यू आती है ये आती है वर्तमान, क्या आती है, वर्तमान, और ये वर्तमान खपत है, वर्तमान खपत। तो ये हमारा एक आंसर हो गया कि वर्तमान खपत कितनी है, दस किलोग्राम। तो ये पहले का आंसर हो जाता है दस किलोग्राम। अब आपको अगर वर्तमान मूल्य चाहिए तो आप क्या करोगे, आपके पास कितने रुपए हैं, दो सौ सत्तर रुपये हैं, दो सौ सत्तर रुपये। और आप कितनी चीज़ें खा रहे हो, दस किलोग्राम खा रहे हो, यानी कि कितनी चीनी खा रहे हो, दस किलोग्राम। दो सौ सत्तर रुपये में दस किलोग्राम चीनी खा रहे हो तो एक किलोग्राम का रेट कितना है, सत्ताईस। तो ये जो सत्ताईस हैं ये हैं आपके वर्तमान मूल्य। क्या है ये वर्तमान मूल्य? लेकिन हमें इन दोनों में से कोई नहीं पूछा गया था, हमसे पूछा गया था आरंभिक मूल्य। और आरंभिक मूल्य तभी निकलेगा जब आपको पता होगी आरंभिक खपत। तो आरंभिक खपत कैसे पता होगी? अब आप ध्यान दें जो हम कहने जा रहे हैं, बहुत ही ध्यान दें। अभी आप कितना खा रहे हो, दस किलोग्राम। हम पूछे पहले कितना खा रहे थे तो बता पाओगे? पहले यानी कि आरंभ में, प्रारंभ में कितना खा रहे थे? अभी आप दस किलोग्राम खा रहे हो, आरंभ में कितना खा रहे हो? ईमानदारी से बताओ। नौ किलोग्राम। कितना खा रहे होंगे? नौ किलोग्राम। बता ही नहीं पाए क्या? नौ किलोग्राम कैसे भैया? अभी जो आप दस किलो खा रहे हो ना, उसमें एक किलोग्राम चीनी आपको ज़्यादा मिली हुई है। इसका मतलब ये पहले नहीं मिलती थी, पहले नौ ही किलोग्राम मिलती थी। या आपके पास इतना दिमाग नहीं है सोचने का, या आप नहीं सोच पा रहे हो, तो हमारा एक तरीका अपना लो। अगर यहाँ पर प्लस लगा है तो घटा दो, यानी कि अगर यहाँ पर अधिक है तो घटाओ, उल्टा करना है। प्लस लगा है तो घटा दो, अगर यहाँ माइनस लगा हो तो जोड़ देना। प्लस लगा तो घटा दो, माइनस लगा हो तो जोड़ देना। यहाँ तो प्लस लगा है, सर ने बताया था कि प्लस लगा तो घटा दो। एक किलोग्राम, दस किलोग्राम में एक किलोग्राम घट गए, कितनी बची? नौ किलोग्राम। और ये जो नौ किलोग्राम है ये आरंभिक खपत है, यानी कि पहले हम लोग नौ किलोग्राम खाते होंगे। ठीक है, हमसे पूछा गया आरंभिक मूल्य बताओ। आरंभिक मूल्य कैसे निकलेगा भैया? रुपए तो वही दो सौ सत्तर है, दो सौ सत्तर। और पहले हम लोग नौ ही नौ किलोग्राम खाते थे, नौ किलोग्राम, ये रुपये आपके पास दो सौ सत्तर है और नौ किलोग्राम खाते थे तो नौ तिया सत्ताईस, यानी कि पहले जो रेट था वो तीस रुपया पर किलोग्राम था। राइट आंसर यहाँ पर तीस हो जाएगा। तो चारों के आंसर आ चुके हैं और यहाँ पर हमारा आंसर है ए, क्योंकि हमसे पूछा गया था आरंभिक खपत। अब आपसे चारों क्वेश्चन नहीं पूछेगा, चारों में से सिर्फ एक कोई पूछेगा और एक तुरंत निकल आएगा। इस क्वेश्चन को लगाने में दस सेकंड लगेंगे, लेकिन समझाने में टाइम लगा ये पूरा स्ट्रक्चर में। अब इसके बाद में जो दो सवाल हैं वो बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको percentage जो दिया गया है वो percentage लिखना है, बराबर लगाना है, और जो भी किलोग्राम कम या अधिक लिखना है वो प्लस माइनस के साथ में लिखना है। अगर अधिक आ गया तो प्लस लिख लेना और कम का आ गया तो माइनस। आरंभिक और प्रारंभिक निकालने के लिए अगर यहाँ प्लस है तो आप घटा दोगे, अगर माइनस है तो आप जोड़ दोगे। और वैल्यू हमेशा ही सौ परसेंट निकलेगी, और सौ परसेंट जो वैल्यू निकलती है वो वर्तमान खपत निकलती है। और वर्तमान मूल्य कैसे निकलेगा, जो भी रुपए दिए उसमें भाग कर लो। भैया ये तो बड़ा आसान है। जैसे मान लेते हैं तीन सौ रुपये हैं आपके पास और दस किलो चीनी मिली, तो क्या रेट चीनी था, तो आप दस से भाग कर लो, तीस रुपया पर किलोग्राम चीनी था। तो ऐसे ही आपसे पूछा जाता है मूल्य, यानी कि टोटल जितना रुपया और नीचे भाग कर दीजिए जितनी आपने खपत या जितनी आपके पास चीज़ें हों। ठीक है, चलिए अगला सवाल हम लोग समझते हैं बहुत ही आसानी से। गेहूं के मूल्य में बीस प्रतिशत की कमी आ गई, यानी कि गेहूं के मूल्य में क्या आ गया, कमी, कितने की, बीस प्रतिशत की कमी आ गई, तो कोई चीज़ ज़्यादा मिलेगी। अब देखिए कितनी, पाँच किलोग्राम अधिक खरीद सकता है, तो पाँच किलोग्राम क्या हुआ, अधिक मिला, मतलब ज़्यादा मिल गया। अब देखिए यहाँ पर हमने बताया सौ परसेंट बनाना होता है, कई बार ये सौ परसेंट बनेगा नहीं आपसे, तो आराम से बनाइएगा, बहुत ही आराम से बन जाएगा। बस सौ परसेंट बनाने की कोशिश करना, जैसे यहाँ भिन्न दिया गया कुछ भी दिया हो, आप कुछ भी जोड़ घटा गुणा भाग करना हो वो करना, बस यहाँ सौ बनाना। और एक चीज़, जितने से गुणा इधर करना बराबर के उधर भी उतना ही वही वही बवाल करना है। तो हमें बीस परसेंट को सौ बनाना है तो पाँच से गुणा कर देंगे तो ये सौ हो जाएगा, और इसमें भी पाँच से गुणा कर लो भैया, जो इधर करना वही इधर करना है, पचम पच्चीस। तो ये आ गया वर्तमान खपत। हमसे क्या पूछा गया वो देखिए, तो गेहूं का आरंभिक मूल्य चाहिए, तो आरंभिक मूल्य चाहिए पहले का चाहिए, तो आरंभिक पहले खपत निकालो, तो यहाँ प्लस लगा तो घटाना है, तो पच्चीस में से पाँच गए बीस, बीस किलोग्राम ये खपत हो गई। रुपए कितने आए आपके पास, तीन सौ बीस, और बीस किलोग्राम खाते थे तो जीरो जीरो कट गया, और दो एक कम दो, दो छंग बारह, यानी कि सोलह रुपया पर किलोग्राम। तो राइट आंसर यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला सवाल, अगर उम्मीद है ये समझ पाए होंगे तो आप अपनी जो पुस्तकें हैं जिनकी आप तैयारी कर रहे हैं उनमें ज़रूर सवाल लगाएं और आप बताएं कि हमारा बताया हुआ आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, और सवाल लग रहे हैं कि नहीं, मेन चीज़ ये है कि नहीं। चावल के मूल्य में पचास पच्चीस परसेंट की कमी हो गई, तो पच्चीस परसेंट की क्या हो गई, कमी हो गई, और कमी की वजह से चीज़ें ज़्यादा मिलेंगी। क्या हुआ, इक्कीस किलोग्राम चावल अधिक मिला, तो यहाँ इक्कीस लिख लेना, और अधिक मिला तो प्लस लगा लो। तो पच्चीस को हम सौ बनाएंगे तो चार से गुणा कर लो, तो पच्चीस चक्कू सौ और इक्कीस चक्कू चौरासी किलोग्राम। और ये होता है वर्तमान। अब आपसे पूछा गया तो कमी के बाद चावल का मूल्य बताइए। कमी के बाद मतलब कमी के बाद यानी कि जो कमी हुई है, मतलब जो पहले कुछ रेट रहा होगा, ये पहले का रेट रहा होगा, और कमी के बाद जो रेट आता है उसको वर्तमान कहते हैं। वर्तमान भैया कमी के बाद का रेट मतलब वर्तमान रेट। तो यहाँ पर आ, कमी के बाद चावल का मूल्य प्रति किलोग्राम क्या है, तो रुपए कितने हैं, 240, और कितने किलोग्राम चावल हैं, चौरासी। अब आप इसको हल कर लीजिए तो कितने से कटेगा, चार से पहले काट दो, चार दूनी आठ, चार एकम चार, और ये काट दीजिए चार से चार छिंग चौबीस, और एक जीरो बचा है। तीन से काटेंगे तो तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, बीस बटा सात यानी कि बीस बटा सात रुपये पर किलोग्राम। तो यहाँ पर ऐसा तो कोई ऑप्शन नहीं, नहीं दिख रहा है, तो बीस के बटे में सात लगा लो, तो बीस बटा सात राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरीके के सवाल हैं। आप इसमें देखो यहाँ पर कमी आ गई, यहाँ पर वृद्धि भी होती तो भी कोई दिक्कत नहीं। जैसे एक सवाल देखें, जैसे कोई भी मूल्य है उसमें बीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई, तो अगर बीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है और उसकी वजह से दस किलोग्राम चीज़ें हमें कम मिली हैं, भैया जब रेट बढ़ जाएगा तो चीज़ कम मिलेगी, तो यहाँ पर सौ परसेंट बढ़ाना है, तो बीस, बीस में सौ से गुणा करोगे तो पाँच, पाँच से गुणा करनी पड़ेगी, तो पाँच से इधर भी कर लो पचास किलोग्राम, और ये वर्तमान आएगी। और अगर आप प्रारंभिक खपत निकालनी है तो यहाँ माइनस है तो प्लस जोड़ना, पचास में दस जोड़ दिए तो कितना हो गया, साठ किलोग्राम। ठीक है, तो ऐसे करके अब मान लेते हैं अगर आपको भिन्न दिया जाए, जैसे मान लेते हैं तैंतीस सही एक बटा तीन, पेन चेंज कर दें और ये हटा दें, देखो सवाल तो लग ही चुका है। मान लेते हैं तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत की कमी या वृद्धि जो भी हो, और ये पाँच किलोग्राम मान लेते कमी हो गई है तो ये पाँच किलोग्राम ज़्यादा मिल जाएगा। तो इसको कैसे सौ बनाओगे, तो पहले तो इसको गुणा करो, तैंतीस तीन निन्यानवे और एक सौ बटा तीन प्रतिशत बराबर, यहाँ पर अभी पाँच ही किलोग्राम रहेगा क्योंकि अभी हमने किसी से गुणा कोई गुणा भाग नहीं किया है। अब देखिए यहाँ बटे में तीन है, ऊपर तो सौ बने ही हैं, तो इसमें तीन से गुणा, इसमें भी तीन से गुणा, तो तीन से तीन कट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका सौ परसेंट और ये हो जाएगा पाँच ये पंद्रह। तो इस तरीके से जो भी आपको दिमाग लगाना है वो सौ परसेंट निकालना है, और ये वर्तमान खपत आती है। तो वर्तमान खपत पंद्रह किलोग्राम है, अगर आपको पुरानी निकालनी है तो यहाँ पर प्लस माइनस दे के कर लेना। ठीक है जी, तो उम्मीद है आप सभी लोगों का हमारा लेक्चर और हमारी मेहनत आपको ज़रूर दिख रही होगी और आप उसको ज़रूर प्यार देंगे। बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आप सभी लोग हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, अपने यूट्यूब को सब्सक्राइब करें और हमारे जो WhatsApp channel है उस पर ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे देंगे, नहीं तो हमें आप मैसेज करिए, हम आपको लिंक भेज देते हैं। क्योंकि इस पर यूट्यूब पर अगर नोटिफिकेशन यूट्यूब नहीं भेजेगा, वो दरअसल बात ये होगा क्योंकि अपने लोगों के सब्सक्राइबर तो काफ़ी हैं, लेकिन बात यह है कि उसका रेगुलर हमने डाल नहीं पाया, तो इसकी वजह से व्यूज़ कम आ पा रहे हैं। तो हम यहाँ पर आप ऐड हो जाएंगे तो हम आपको वीडियो को शेयर कर देंगे, और जिससे आप आसानी से अपना वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, बाकी भी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे इसमें। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।